दोस्तों, दुश्मनों को खोजकर उनका सफाया करेगा आर्मी का ये हथियार। आधुनिक हथियारों में महारत हासिल कर चुके अमेरिका ने अब अपनी आर्मी के लिए एक ऐसा घातक हथियार तैयार किया है जो बिना इंसान की मदद के दुश्मनों को मार गिराएगा। इस ऑटोमेटिक हथियार की खास बात यह है कि यह छुपे हुए दुश्मनों को ढूंढकर उन्हें खत्म करता है। अमेरिकी आर्मी ने पहली बार इस हथियार का परीक्षण किया है। ऑटोमेटिक ट्रक मार गिराएगा दुश्मन। अमेरिकी सेना द्वारा तैयार किए इस ट्रक का इन दिनों परीक्षण किया जा रहा है। ऑटोमेटिक ड्राइविंग तकनीक से लैस इस ट्रक का इस्तेमाल दुश्मन इलाके में फंसे सैनिकों की मदद के लिए किया जा सकता है। फिलहाल विगमैन नाम से मशहूर इस ट्रक को छुपे हुए टारगेट को ढूंढ निकालकर उसे खत्म करने के लिए टेस्ट किया जा रहा है। आपको बता दें कि इस ट्रक के ऊपर एक पॉइंट पचास कैलिबर की मशीन लगी है। इसके साथ ही एक आधुनिक रिमोट मैनेजमेंट सिस्टम इंस्टॉल किया गया है, जिसके इस्तेमाल से ट्रक कंट्रोल रूम से नियंत्रित किया जा सकता है। हथियारों वाले रोबोट की मदद से हो रहा परीक्षण। आपको बता दें कि यूएस आर्मी इस ऑटोमेटिक ट्रक को एक खास तरह के जंगी मैदान में टेस्ट कर रही है, जहां चारों तरफ हथियारों से लैस रोबोट रखे गए हैं। ये रोबोट भारी हथियारों से ट्रक पर अटैक करते हैं और फिर ये देखा जाता है कि ट्रक कितनी कुशलता के साथ इन दुश्मनों पर वार करता है। हालांकि अमेरिकी सेना का कहना है कि इस ऑटोमेटिक ट्रक के पीछे हथियारों से लैस सैनिकों का एक ट्रक भी चलता है। यह सैनिक ट्रक के फायरिंग करने पर उसे बैकअप देने का काम करते हैं। आपको बता दें कि 2003 में इराक पर हमले के दौरान अमेरिकी सेना ने पहली बार रोबोट सैनिकों का इस्तेमाल किया था। उनका कहना है कि सेना अब ज्यादा से ज्यादा ऑटोमेटिक हथियार या सिस्टम फोर्स में शामिल करने पर काम कर रही है। हालांकि सेना का कहना है कि रोबोट जैसे हथियार किसी फिल्मी हीरो की तरह जंग में इस्तेमाल नहीं होंगे, बल्कि इन्हें सेना को मुश्किल हालात से निकलने में मदद के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।